गुद मॉर्निंग प्रेंड कैसे आप साब आई होगे आप साब अच्छ होएंगे और देखिए यह क्या कर रहा है यह देखिए कैसी हालत हो गई हमारी पूरी दूल दूल निया पर देखिए घर का सामान जा रहा है तो पूरा जेखिए बैड वगेरा निकाल लिए टंकी वगेरा सब रखी हुए यह घर ग्रस्ति में बहुत सामान होता है और यह देखिए अंदर का भी कर लिया हमने अंदर का भी रख लिया तो हस्बेंड आ रहे हैं आटू लेके तो अब सब जाएगा किचिन का थोड़ा बचेगा हमारा सब फैलारा पुरा है इसको माइड भी सामान चला जाएगा अब हमारा एक आद दो बचेगा उगर रखा रहेगा चलो ही जब मुबाइल मुबाइल सब छुटा के रखो पकड़ा लुटा का लुटा का फार लुटा कर दो एकड़ा लालो आधा थाल आधा एक अब पार बार्टा कर रहा हम कम से कभी दो रहे को कोई आया है ना अच्छा वहाँ पर इंप्रेशन बंद बढ़ जाता है यह देखो इसके पाद पूरा धर ठाली हो गया तो मैंने सोचा चलो सफाई कर देती हूं तो पूरा इतना गंदा हो रहा था यह एक घंटा हो गया मुझे मैं पहले से ही किस रही थी मैंने सोचा चलो थोड़ा सा वीडियो सूट कर लेती हूं इसलिए पूरी खाली हो गई हमारी अब पूरी खाली हो गई हां पर जगा आराम जे निकर ले के लिए क्योंकि बहुत से बीच में रखी थी और देखिए बिल्कुल साफ कर दिया मैंने वह चिकता हो गाई तह जहां पर सामान रहता तो वहां पोचा नहीं लगा पाते हैं इसलिए और किचिन भी मैंने बहुत अच्छे से दो दिया है पूरा साफ क्लीन कर दिया है इसमें मुझ साफ कर दिया थोड़ा थोड़ा वहां पर लगा है और यह देखिए कि ना सामान बस हमारा बचा है उपर फैल रखा है और फैल लगे हुए है अभी थोड़ा सा सामानी है मतलब जाद आवा मारे पास कुछ नहीं है और एक अन्वारी उपर है तो वह हमें उसको यही कुछ मजबूरी होती है तो यह देखिए खाली घर कितना अच्छा लगता है जब भर जाता तो बहुत दिक्कत होती है तो चलिए बने रहे हैं फ्रेंट ब्लॉग में यह देख लीजिए पुर्सी टाइट हो रही है उसी बन रही है इनकी देखो अब से परेशान हो रहा है और यह सब फैलारा यहां मेरे लिए लेकर आये हैं यह यह लोग देखो अपने काम में लगे है और इत्ता सारा फैलारा मेरे लिए रख दिया कैसा पढ़ा हुआ ती दिमाग खरा हो रहा है कि हां से क्या जमाओं कुछ अंदर मैंने जमा दिया है यह देख सकते हैं पल्मीरा में और काफी बचा हुआ है यह दो कि अब यहीं सोचा जा रहा है कि कहां पर क्या जमाई आ है कि जादा अधी कच्डा रहता तो किचिन पर बहुत जादा कच्डा रहता है तो इसकी इतनी आवाज आ रही है कि तो मेरी आवाद तो दभी रही थी और यह जो डब्बे हैं यह खाली रखूंगी सारे क्योंकि जो किराना था वह सारे डब्बों में भर चुकी हूं मैं क्योंकि वोस वाले घर में हमारा ना बैल्टी नेशन प्रॉपर नहीं था तो सारे डब्बे खराब हो जाते थे और मुझे हम मतलब एक महिने में दो बार तो मान नहीं पड़ते थे और इतने चिकड़ जाते थे मैं परिशान हो जाती थी बलकि एक्जोस्ट था यहां पर पर फिर भी एक्जोस्ट का कोई मतलम नहीं था लगाने का क्योंकि उसके उपर मैंने टार बना दिया था लाफ्ट बोलते जिसको तो वह सामान रखने के लिए तो वह उसमें ही दब जाती थी उसकी एर दारेट हमारे रूम में लोट कर आती थी यहां पर सारा सामान पैक र चली फ्रेंड हम लोग चलते हैं सुबह से आज हमको साम हो गई ठक गई हूं अब मैं इतनी ठक गई यह लोग भी बहुत ठक गई क्योंकि इनने उपर सामान चड़ाया चैनी में अभी कल दिखाऊंगी अभी तो ताल लगा दिया बेटे ने कल दिखाती कि ऐसा सेट अप कर है कम रूम में और दिखी ने पूरा वहां पर अलग दिया पूरा इधर पर आ गया है वाफी लंबा हो गया वह भी अधर पर अब चलते हैं अधर पर